हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपने cute से puppy के लिए एक प्यारी सी winter के लिए dress बनाएँगे, जिसके लिए सबसे पहले उसकी मेजरमेंट लेनी ज़रूरी है। ये उसकी लंबाई और ऐसे उसकी चौड़ाई dress की और बाजू, ये सिर्फ तीन ही जगह से इसका हमको नाप लेना पड़ेगा। ये ब्रीड पग है तो ये छोटे-छोटे होते हैं डॉगीज़। अगर आपका डॉगी बड़ा है तो आप उसके हिसाब से ऐसे तीन हिस्सों में उसका नाप लें। ये मेरे पास एक फ़र वाला फैब्रिक है, बहुत ही सॉफ्ट winter में डालने वाला गर्म फैब्रिक मैंने लिया हुआ है dress बनाने के लिए। और ये मेरे पास एक winter का मैंने अपना प्लाजो बनाया था, उसमें से पीस बचा है। ये मैं डबल dress बनाऊंगी क्योंकि winter में ये डबल dress बहुत अच्छी रहेगी डॉगी को warm रखने के लिए। अब ये सबसे पहले जितना फैब्रिक हमें चाहिए, हमने नाप तो लिया हुआ था, उसके अकॉर्डिंग ये हमने ऐसे बिछा के, ये देखिए ये टेन, टेन इंच आया था ना, ट्वेंटी इंच, तो ये हमें डबल करके टेन इंच लेना होगा। मैंने इलेवन लिया है। और इसकी जो लंबाई, हमारे डॉगी की जो लंबाई थी टेल तक, वो हम फोर्टीन इंच लेंगे और यहाँ से मार्क कर देंगे। बस इतना पीस हमें ये dress बनाने के लिए चाहिए। ये मैंने कट कर लिया है। अब ये दो इंच का निशान लगा के गले से जो पीछे की तरफ शेप दे देनी है हमें, गले की साइड थोड़ी सी छोटी रखनी है क्योंकि फिर dress की अच्छी से शेप निकल के आ जाती है। और ये सेम वैसे ही कट करके हमने इसके अंदर लाइनिंग की तरह, जैसे लाइनिंग वाले suit बनते हैं, इसके अंदर गर्म कपड़ा लगाकर ये डबल dress बनाएंगे। ये सेम पीस मैंने कट कर लिया है। तो बस अब हम इसकी सिलाई करेंगे। ये देखिए, ये दोनों पीस एक दूसरे के ऊपर रख के, और यहाँ से मैंने पहले गले वाली साइड से इसको एक सिलाई से सिक्योर कर लिया है ताकि ये जो इनर हमने अंदर लगाया है वो हिले नहीं। ये पूरी सिलाई लग गई है। अब हम गले की तरफ ऐसे एक पट्टी कट करेंगे, जो ऐसे हमारे अपने डॉगी के गले पे लगा के देख लें, जितना उसको नेक आता है पूरा उतना फैब्रिक ऐसे कट कर लें।
और ये देखिए, ये इसके साथ ऐसे हमने जॉइंट कर देना है गले की तरफ। पहले ये सीधी ऐसे सिलाई लगाएंगे और बिल्कुल सेंटर में जाके पाँच छः बड़ी चोने डालेंगे, जिससे डॉगी को उठने बैठने में कोई दिक्कत नहीं होगी और खींच नहीं पड़ेगी किसी भी साइड से dress को। ये बिल्कुल सेंटर की तरफ हमने चार पांच चोने डाल ली हैं। ये गले की साइड है फ्रेंड्स, ये देखिए, ये हमने चोने डाल ली पांच बड़ी सेंटर में और बाकी की सिलाई सीधी लगा ली। अब ये जो फैब्रिक है इसको बड़ी सफाई से ऐसे फोल्ड करके ऊपर की तरफ, फिर ये हमारी जो हमने पहले सिलाई लगाई थी वो बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी और ना ही चुभेगी। ये ऐसे ऊपर अच्छे से एक सिलाई लगा के ये बिल्कुल परफेक्ट गला हमारा बनके रेडी हो जाएगा। ये देखिए, ये रेडी है। ये देखो कितनी अच्छी शेप निकल आई है। ये गले की साइड है हमारी। और अब हम इसके बीच में से बाजू निकालेंगे। बाजू निकालने के लिए गले से पाँच इंच नीचे तक हमें एक निशान लगाना है और इधर से थ्री इंच रखें, पाँच और थ्री, और ये जो निशान है उसके ऊपर हमें ऐसे सर्कल थ्री बाई थ्री का सर्कल लगाना है। मैं आपको बताती हूँ कैसे। ये देखिए थ्री बाई थ्री, ठीक है, इसका सर्कल लगा लेना है और सेंटर में से कट लगा के इसको, ये देखिए कट लगा के गोलाई काटना बहुत आसान होता है। ये कट लगा के हमने सारी ऐसे गोलाई को काट लेना है। अगर आप बाजू नहीं भी लगाना चाहें तो इसको ऐसे ही अंदर को फोल्ड कर दें, लेकिन ये winter की dress है तो इसमें बाजू हमें ज़रूर लगानी चाहिए। ऐसे ये फाइव बाय फाइव के मैंने पीस कट किए हैं। ये डबल करके फाइव है, वैसे टेन बाय फाइव है। और पहले इसका जो नीचे, हाँ ये नीचे थोड़ा सा ऐसे हम फोल्ड कर देंगे फैब्रिक, और फिर बाजू की तरह जैसे हम अपनी शर्ट की बाजू को शेप देते हैं वैसे इसको सिलाई में शेप देके दो सिलाई पक्की सिलाई लगा लेंगे। ये दूसरी को भी वैसे ही, ये हमारी बाजू दोनों रेडी हो गई हैं।
अब इसको लगाना कैसे है, ये देखिए, ये हमने सीधी कर ली है तो सीधा सीधा हिस्सा बिल्कुल एक दूसरे के साथ, ये देखिए सीधा और सीधा मिलना चाहिए, उल्टा और उल्टा। जैसे हम अगर आप तो अगर तो suit का अपने स्टिच करते हैं तो आपको पता होगा कि बाजू हम सिले हुए suit में कैसे लगाते हैं, बिल्कुल वैसे ही लगाना है। उल्टे भाग के साथ उल्टा भाग अटैच करके ये ऐसे बिल्कुल गोलाई में इसकी सिलाई लगाते जाना है। ये सारी सिलाई लास्ट तक कंप्लीट कर देनी है। अगर हो सके तो डबल सिलाई लगा लें ताकि ये बिल्कुल भी उधड़े ना। ये देखिए, एक बाजू हमारी लग के रेडी हो गई है। अब सेम प्रोसीजर से दूसरी बाजू हम लगा देंगे, जैसे हमने एक लगाई है। ये दोनों बाजू हमारी लग गई हैं। अब जो बिल्कुल नीचे का हिस्सा है वहाँ पे हमने इलास्टिक डालनी है। उसके लिए मैंने वो जो लाइनिंग का मेरे पास बचा हुआ था फैब्रिक, वो ही पीस ये देखिए ऐसे करके अटैच कर देना है। ये पहले सिंगल ऐसे अटैच किया हमने सीधी साइड से, ये देखिए। अब ये इसके ऊपर करके ऐसे फोल्ड करके हमने एक तो सिलाई छुप जाएगी हमने जो लगाई हुई थी, बिल्कुल नीट एंड क्लीन लगता है लुक फिर, और चुभती भी नहीं है सिलाई ऐसे लगाने से। ये सिलाई पूरी लग गई है और अब इसमें हमने ऐसे सिलाई लास्ट जो है लगानी है, लेकिन उससे पहले इसमें इलास्टिक डालनी है नीचे की तरफ। ये देखिए, ये मैंने इलास्टिक डाल दी है, चौड़ी इलास्टिक। और जितना आपने डॉगी की मिनती कर लेनी है और उस हिसाब से इलास्टिक हमें रखनी है। और नीचे से ऐसे सिलाई को पक्के करते हुए ये डबल ट्रिपल कर लें ताकि जल्दी से उधड़े ना। ये देखिए, और ये सारी अच्छे से सिलाई, साथ ही इनर का भी कपड़ा आना चाहिए और दोनों बाजू अंदर की तरफ करके और चारों जो फैब्रिक है इनर के और दूसरे, ये हम मिला के हमें गले तक की सिलाई तक इसको लेके जाना है। अब ये हमारा गला आ गया, तो गले से थोड़ी सी हमें शेप देंगे ऊपर की तरफ और दूसरी सिलाई, ये दूसरी सिलाई लग गई है, इससे पक्का हो जाएगा। और सिलाई लगने के बाद ये जो इलास्टिक है इसको हम ऐसे फोल्ड करके ऊपर सिलाई लगाएंगे ताकि उठने बैठने में ये हमारे puppy को चुभे नहीं।
बस इसको अब हम सीधा करके देखते हैं। ये देखिए कितनी warm और ब्यूटीफुल सी सॉफ्ट सी dress बनी है। बाज़ार में ये बहुत ही कॉस्टली मिलती हैं, मिलती तो हैं डॉग्स की, लेकिन बहुत कॉस्टली होती हैं। लेकिन अगर आप अपने डॉगी को या puppy को प्यार करते हैं तो ख़ुद से बनाएं। ये देखिए कितनी प्यारी मेरी सैंडी मेरी बेटी लग रही है। ये मेरी डॉटर है, ये puppy नहीं है, ये मेरी डॉटर है सैंडी। ये देखिए कितनी cute लग रही है। मैं, मैंने इसकी ऐसी कितनी cute cute ड्रेसेस बनाई हुई हैं। आप भी अपने डॉगी की अपने हाथ से dress बनाएं, उसको बहुत अच्छा लगेगा और सर्दियों में वो बहुत कंफर्टेबल रहेगा। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। होप आपको अच्छी लगी होगी। अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए फ्रेंड्स। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स। <laughs> ये देखिए मेरी cute सैंडी कितनी cute लग रही है dress में। आप भी ऐसे अपने डॉग्स की खुद से प्यारी प्यारी ड्रेसेस बनाएं और उसको पहनाएं। <laughs> ये देखिए कितनी परफेक्ट फिटिंग आई है। Okay friends, bye bye.